Adaptation को अगर हम डिफाइन करें तो Adaptation क्या है? Adaptation refer to all structural, functional and behavioural characteristics that enhance the organism's reproductive success in its natural environment. यानी Adaptation एक ऐसा प्रोसेस है जिसके नतीजे के अंदर ऑर्गेनिजम्स के बॉडी के अंदर स्ट्रक्चरल चेंजेस आती हैं, उनके फंक्शंस के अंदर चेंजेस आती हैं, उनके बिहेवियर के अंदर चेंजेस आती हैं और अल्टीमेटली ये चेंजेस उस ऑर्गेनिज्म के सर्वाइवल और रिप्रोडक्टिव जो सक्सेस है उनको इंक्रीज कर देती हैं। हमने ये देखा था कि जो सर्वाइवल का इंक्रीज होना और रिप्रोडक्टिव पोटेंशियल का इंक्रीज होना ये फिटनेस की अलामत है। यानी ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिनका सर्वाइवल रेट ज़्यादा होता है और जिनका रिप्रोडक्टिव रेट ज़्यादा होता है वो ज़्यादा फिट ऑर्गेनिजम्स कहलाते हैं। अब जो Adaptation है इसके अंदर जो चेंजेस आती हैं वो आमतौर पर पॉजिटिव चेंजेस होती हैं। ये चेंजेस ऑर्गेनिज्म के सर्वाइवल को भी इंक्रीज करती हैं और उसके रिप्रोडक्टिव सक्सेस को भी इंक्रीज करती हैं। अगर हम Adaptation को एवोल्यूशन के साथ कंपेयर करें तो एवोल्यूशन के अंदर भी तब्दीलियां आती हैं with the passage of time, लेकिन जो एवोल्यूशन है इसके अंदर जो चेंजेस आती हैं ये पॉजिटिव चेंजेस भी हो सकती हैं, ये नेगेटिव चेंजेस भी हो सकती हैं। लेकिन Adaptation के नतीजे में आमतौर पर जो चेंजेस आती हैं किसी भी ऑर्गेनिजम्स के अंदर ये इसको फायदा देती हैं, उसके सर्वाइवल को इंप्रूव करती हैं, उसकी रिप्रोडक्टिव सक्सेस को इंप्रूव करती हैं। अब हम एडेप्टेशंस की मुख्तलिफ एग्जाम्पल्स देखते हैं। सबसे पहले हम फ्रॉग की बात करते हैं। Frog have adapted to freezing temperatures by evolving a glyco-like substance in their bloodstream like antifreeze. Frog जो कि सर्द इलाकों के अंदर रहते हैं, वहां पे बहुत ज्यादा लो टेम्परेचर होता है, तो उस लो टेम्परेचर से बचने के लिए ताकि इनका ब्लड फ्रीज ना करे, इनके ब्लड के अंदर एक एंटी फ्रीज लाइक सब्सटेंस मौजूद होता है जो कि ग्लाइकोल है। ये जो मटेरियल है, ये जो केमिकल है, इनके ब्लड को जमने नहीं देता। तो ये फ्रॉग के अंदर एक पॉजिटिव Adaptation है जो उसको एक पार्टिकुलर एनवायरनमेंट के अंदर सरवाइव करने के काबिल बनाती है। इसी तरीके से अगर हम बैट्स की बात करें तो bats are adapted to their hearing to hunt at night via sonic response. Bat के अंदर हम देखते हैं कि इसके अंदर सोनार सिस्टम मौजूद है। ये रात के वक्त भी।
इस सिस्टम के जरिए ये अंदाज़ा लगा सकता है कि जिस तरफ ये मूव कर रहा है वहां पे कोई रुकावट तो नहीं है, या इसका प्रे कहां पे है, या इसके ऊपर कोई प्रीडेटर का अटैक तो नहीं होने वाला। तो ये Adaptation इसको रात के वक्त अपनी खुराक हासिल करने में मदद करता है और इसको प्रीडेटर से महफूज रखता है। तो ये भी एक पॉजिटिव Adaptation है, क्योंकि इनकी जो आइज हैं वो काम नहीं करती इस तरीके से जैसे बाकी एनिमल्स के अंदर काम करती हैं। तो इनके अंदर ये जो सोनार सिस्टम की Adaptation है ये इनको हेल्प करती है। इसी तरीके से अगर हम बटरफ्लाइज की बात करें तो बटरफ्लाइज के अंदर Adaptation क्या है? बटरफ्लाइज की बहुत सारी टाइप्स हैं। बहुत सारी बटरफ्लाइज ऐसी हैं जिनका जो टेस्ट है वो अच्छा होता है, यानी वो प्लेटेबल हैं। बहुत सारी बटरफ्लाइज ऐसी हैं जो नॉन प्लेटेबल हैं। अब जो प्लेटेबल स्पीशीज होती हैं इनके ऊपर जो प्रीडेटर्स हैं उनका अटैक ज्यादा होता है, क्योंकि प्रीडेटर्स को मालूम होता है कि ये बटरफ्लाई की टाइप वो है जिसका टेस्ट अच्छा है, इस वजह से वो उन्हीं के ऊपर अटैक करती हैं। क्योंकि जो नॉन प्लेटेबल स्पीशीज हैं उनका टेस्ट अच्छा नहीं होता, बैड टेस्ट होता है, इस वजह से उनको फेवर मिलती है। अब ऐसी बटरफ्लाइज जिनका टेस्ट अच्छा होता है यानी वो प्लेटेबल होती हैं, वो क्या Adaptation हासिल करती हैं? वो मिमिक कर जाती हैं विद the unpalatable, वो अपना अपनी मुशाबत ऐसे बटरफ्लाइज के साथ कर लेती हैं जिनका टेस्ट अच्छा नहीं होता। तो बज़ाहिर वो ऐसे नजर आती हैं कि वो बैड टेस्ट वाली बटरफ्लाइज हैं, लेकिन एक्चुअली में उनका टेस्ट अच्छा होता है। तो इस Adaptation की वजह से वो प्रीडेटर से बच जाते हैं। इसी तरीके से अगर हम ओशंस के अंदर बात करें तो वेल्स जो हैं ये लो लाउड लो फ्रीक्वेंसी कॉल्स का इस्तेमाल करते हैं। जो डिस्टेंट वेल्स हैं, यानी ऐसी वेल्स जो कि दूर कहीं पे मौजूद हैं, वहां उनसे कम्युनिकेट करने के लिए ये लाउड बट लो फ्रीक्वेंसी जो साउंड्स हैं उनका इस्तेमाल करती हैं कम्युनिकेशन के लिए। तो ये इनके अंदर एक पॉजिटिव Adaptation है। तो हमने ये देखा कि अडेप्टेशंस ऑर्गेनिजम्स के अंदर ऐसी चेंजेस हैं जो कि उनके सर्वाइवल और उनकी रिप्रोडक्टिव सक्सेस को बढ़ाती हैं, उनको एक ख़ास किस्म के एनवायरनमेंट के अंदर, एक ख़ास किस्म के हैबिटेट के अंदर फ़ायदा देती हैं।